कल का मेरा वीडियो आईएमसी पर था, क्योंकि एक अमित कुमार जी हमारे सब्सक्राइबर हैं, उनका रिक्वेस्ट था कि आईएमसी का क्या मतलब होता है उसके बारे में आप डिटेल जानकारी दीजिए। और आज का वीडियो एक आदमी के, वो भी हमारे सब्सक्राइबर ही हैं, उनका कहना था कि आप बिग हेड मछली, सिल्वर कार्प मछली और ग्रास कार्प मछली, इसके विषय में कुछ जानकारियाँ प्रदान कीजिए, डिटेल वीडियो बनाइए। दोस्तों, आपने देखना आरंभ कर चुका है मेरा Machali palan से related YouTube channel fish farming and seeds. मेरा नाम बबलू सिंह, बिहार हाजीपुर के रहने वाले। सारे लोगों को पता ही है हमारा मछली के बच्चे का काम होता है कोलकाता नेहाटी में। हमारा मेडिसिन का भी काम होता है बिहार हाजीपुर में, यहीं से हम पूरे देश में सप्लाई करते हैं। और हमारा जेके फिश फीड का भी काम होता है। हम बात करना चाहेंगे कि एक, जैसा कि हम शुरू में बताए, एक सब्सक्राइबर का कमेंट था आईएमसी के बारे में। बहुत सारे लोगों को आईएमसी आईएमसी करके जब यूट्यूब पर वीडियो आता है तो लोगों को पता नहीं चलता है आईएमसी क्या होता है। तो कल का वीडियो में हम आईएमसी के बारे में विस्तृत विस्तृत जानकारी आप लोगों को देने का प्रयास किया। और आज एक बंधु का कमेंट था कि बिग हेड और सिल्वर कार्प ग्रास कार्प के बारे में जानकारी दिया जाए। तो ये ऐसे बिग हेड के बारे में भी हम जानकारी देंगे, परंतु एक चीज़ हम पहले ही आपको बताना चाह रहे हैं, बिग हेड मछली का पालन खूब हो रहा है अपने इंडिया में, चाहे वो बिहार हो, यूपी हो, जहाँ कहीं भी हो, छत्तीसगढ़ हो, आंध्रा भी हो, कहीं भी खूब बढ़ चढ़ के लोग पालन कर रहे हैं। परंतु सरकार की तरफ से इसको बैन किया गया है, भारत सरकार की तरफ से ही बैन किया गया है। अब इसका कारण क्या है, चूँकि इसको जब आप अपने तालाब में डालते हैं तो दूसरी मछलियों का ग्रोथ कम जाता है। इस पर हम ज़्यादा चर्चा आज नहीं करेंगे, क्यों क्योंकि बहुत ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं हो जाए। तो हम आ, सिल्वर कार्प और ग्रास कार्प और बिग हेड के बारे में आपको बताने का प्रयास करते हैं। ये सारी मछलियाँ बिग हेड, सिल्वर और ग्रास कार्प और एक मछली और कॉमन कार्प, ये सारी विदेशी कार्प है। आपका आईएमसी रोहू, कतला और मृगल, इसको भी हम कार्प ही बोलते हैं और इंडियन कार्प बोलते हैं। ये शुद्ध इंडियन मछली है, स्वाद के मामले में भी बेहतर है ये विदेशी कार्प से, जैसे सिल्वर कार्प, बिग हेड और ग्रास कार्प, कॉमन कार्प के बनिस्बत। और हम कल के वीडियो में भी बताए थे आपको, कंपैरिजन किए थे कि इंडियन मेजर कार्प में स्वाद बेहतर है परंतु डिमांड बेहतर है, परंतु ग्रोथ के मामले में जो ये विदेशी कार्प है, जैसे बिग हेड हो गया, सिल्वर कार्प हो गया, ग्रास कार्प हो गया और आपका कॉमन कार्प हो गया, इनका ग्रोथ काफ़ी फास्ट है इंडियन मेजर कार्प यानी कतला जिसको भाकुर के नाम से जानते हैं, रोहू और मृगल नयन के नाम से जानते हैं। इन तीनों मछलियों के बनिस्बत इन मछलियों का ग्रोथ काफ़ी फास्ट होता है। अब हम बात करते हैं बिग हेड मछली आपके तालाब के ऊपरी ऊपरी लेयर में रहने वाली मछली है। उसी तरह से सिल्वर कार्प मछली तालाब के ऊपरी लेयर में रहने वाली मछलियां हैं।
ग्रास कार्प मछली तालाब के मिडिल लेयर में रहने वाली है और कॉमन कार्प मछली तालाब के नीचे लेयर में रहने वाली मछली है। आपको पता ही होगा शायद, जिन लोगों को पता नहीं है वह इस जानकारी को इकट्ठा कर लेंगे कि आपके तालाब में जब आप कार्प मछलियों का पालन करते हैं, चाहे वो आप इंडियन मेजर कार्प का पालन करें या फिर विदेशी कार्प का पालन करें, तो इन सारे मछलियों का फीडिंग हैबिट अलग अलग होता है। इसीलिए बताया जाता है यूट्यूब में कि आप कम से कम तीन तरह का मछली तो डालेंगे ही डालेंगे, क्योंकि वैसे तीन तरह की मछली आपको तालाब में डालनी है जिनका फीडिंग हैबिट अलग अलग हो। जैसे ऊपरी लेयर के लिए एक मछली डालना है, मिडिल लेयर के लिए फिर दूसरी मछली डालना है, फिर निचली लेयर के लिए तीसरी मछली डालना है। जब आप विदेशी कार्प को डालते हैं, जब आप मिक्स करते हैं इंडियन मेजर कार्प और विदेशी कार्प, तो उस परिस्थिति में आप कुछ कतला का बच्चा डालते हैं, कुछ सिल्वर कार्प के बच्चा डालते हैं ऊपरी लेयर के लिए, और मिडिल लेयर के लिए आप कुछ ग्रास कार्प के बच्चे डालते हैं, कुछ रोहू मछली के बच्चे डालते हैं। उसी तरह से निचली लेयर के लिए दोनों मिला करके आप अगर आपको डालना होता है तो आप मृगल यानी कि नयन के कुछ बच्चे डालते हैं, कुछ बच्चे आप कॉमन कार्प के डालते हैं। और एक चीज़ और हम बताना चाहेंगे कि अब तो कॉमन कार्प का चलन लगभग उठ सा गया है। जो लोग हमारे वीडियो देख रहे हैं, अब हम सारे लोगों को अमूर कॉमन कार्प भेज रहे हैं। इनका ग्रोथ साधारण कॉमन कार्प के बनिस्बत तीस परसेंट ज़्यादा ग्रोथ होता है। तो आप कॉमन कार्प नहीं डाल करके अमूर कॉमन कार्प डालेंगे अपने तालाब में, और इसका बच्चा मंगाने के लिए या फिर ग्रास कार्प का बच्चा, सिल्वर कार्प या फिर बिग हेड का बच्चा, किसी भी तरह की मछली के बच्चे मंगाने के लिए आप जो स्क्रीन पर नंबर दिखाई दे रहा है उस पर कॉल करेंगे, आपके नज़दीकी रेलवे जंक्शन तक हम बच्चे को भेज देंगे। जैसा कि हम शुरुआती दौर में बताए हैं कि हमारा मछली के बच्चे का काम कोलकाता नैहाटी में होता है। हम लोग छोटे आकार का ज़्यादातर बच्चे भेजते हैं, चूँकि हम बिहार के रहने वाले हैं और कोलकाता बिहार से सटा हुआ है, तो बिहार में अगर किसी को 50 ग्राम से 100 ग्राम तक का बच्चा चाहिए तो आप कॉल करेंगे, हम बिहार में या फिर झारखंड में या फिर बंगाल में ही हम आपके यहाँ तक पिकअप में लोड करके बड़े साइज़ के बच्चे 100 ग्राम तक के बच्चे भेज देते हैं, जिनको बड़ा बच्चा डालना है। तो जैसा कि हम बात कर रहे थे वीडियो में, सिल्वर कार्प क्या खाती है, इसके फीडिंग हैबिट के बारे में थोड़ी जानकारी हम दे देते हैं, या बिग हेड क्या खाती है, ग्रास कार्प क्या खाती है और कॉमन कार्प क्या खाती है। तो जिस तरह से कतला मछली इंडियन मेजर कार्प में ऊपरी लेयर में रहने वाली मछली है, उसी तरह से बिग हेड और सिल्वर कार्प ये दोनों मछलियाँ भी ऊपरी लेयर में रहती है। और आपको काफ़ी जानकर आश्चर्य होगा, जो लोग नए हैं, ये जो तीन मछलियाँ हैं ऊपरी लेयर में रहने वाली, कतला, इंडियन मेजर कार्प वाली, बिग हेड और सिल्वर कार्प, ये कोई दाना नहीं खाती, ये सिर्फ और सिर्फ प्लैंकटन खाती है। अब आपको बहुत सारे लोगों को पता होगा नहीं कि प्लैंकटन होता क्या है। यह एक प्राकृतिक भोजन तैयार होता है आपके तालाब में। जब आप अपने तालाब में सरसों की खली डालते हैं, गाय का गोबर डालते हैं, उसमें सिंगल सुपर फॉस्फेट मिलाते हैं, उन उसमें यूरिया मिलाते हैं और उसमें ईस्ट पाउडर और मिनरल मिक्सचर पाउडर मिलाते हैं। अब आप कहेंगे कि ये सारा चीज़ तो मिल जाएगा हमको, गाय का गोबर मेरे पास खुद का मवेशी है तो वहाँ से हम इकट्ठा कर लेंगे, सरसों की खली हम मार्केट से ले लेंगे, single super phosphate urea market से ले लेंगे, परंतु यह ईस्ट कहाँ से मिलेगा और मिनरल मिक्सचर हमको कहाँ से मिलेगा? तो आपको पता होना चाहिए कि हमारा मेडिसिन का काम बिहार हाजीपुर में होता है और हम मेडिसिन यहीं से बिहार हाजीपुर से पूरे ऑल ओवर इंडिया सप्लाई करते हैं। जब आप हमको पेमेंट डालते हैं, अपना आधार कार्ड या फिर एड्रेस लिख करके भेजते हैं पिन कोड के साथ, तो हज़ारों हमारे सेटिस्फाइड सेटिस्फाइड कस्टमर है जो रेगुलर हमसे जुड़े हुए हैं और रेगुलर मंगाते ही रहते हैं। तो आप हमको कॉल करेंगे दिए हुए नंबर पे, हम आपके यहाँ तक ईस्ट और मिनरल मिक्सर भेज देंगे। और जिन लोगों को डायरेक्ट प्लैंकटन तालाब में बनाना है उसके लिए प्लैंकटन पाउडर भी आता है, तो वे मंगाने के लिए भी आप दिए हुए नंबर पे कॉल करके फाइटोप्लैंकटन के लिए अलग प्लैंकटॉल आता है और जू प्लैंकटन के लिए जू ब्लूम करके अपना प्रोडक्ट है वो आता है, वो हम भेजवा देंगे। विशेष जानकारी के लिए आप नंबर पे कॉल कर सकते हैं। और आगे हम बताना चाहेंगे कि ग्रास कार्प अगर आपका मछली है, ये तो हम प्लैंकटन, सिल्वर कार्प और बिग हेड और कतला के लिए बता दिए। अगर ग्रास कार्प के लिए आपको बड़े साइज का 100 ग्राम का बच्चा डालते हैं अपने तालाब में, तो सिर्फ और सिर्फ इसके लिए घास की व्यवस्था आप करते रहें, जैसे केले के पत्ते हो गया, एजोला हो गया, गोभी का पत्ता हो गया, इन सारे चीज़ों को जब आप तालाब में डालेंगे दूसरा कुछ भी इनको देने की आवश्यकता नहीं है। इसीलिए इनका पालन काफ़ी प्रचलित है, लोग जोर शोर से इसका पालन करते हैं। उसी तरह से आप कॉमन कार्प के बारे में या फिर अमूर कार्प के बारे में हम आपको थोड़ा सा जानकारी देना चाहते हैं, इसके फीडिंग हैबिट के बारे में। चूँकि यह मछली निचली लेयर में रहती है तो ये तालाब के सरे गले चीज़ों जो भी होता है तालाब के नीचे बॉटम में, उसको सफाया करती है, उसको खाती है। और ऊपरी लेयर में जो भी आपकी मछलियाँ हैं वो जब कुछ गंदगी करती है तो उन सारे चीज़ों को ये कॉमन कार्प या फिर मृगल आपके तालाब में है तो साफ़ करती है। वीडियो लगभग 8-9 मिनट का हो रहा है, तो ज़्यादा जानकारी हम आपको नेक्स्ट वीडियो में देंगे। आप लोग करते क्या हैं कि थोड़ा सा वीडियो देखते हैं, ज़्यादा लंबा वीडियो आप लोग देखना भी पसंद नहीं करते हैं, तो यहीं पर हम ख़त्म करते हैं। और अगर आपको जानकारी अच्छी लगी होगी, आप सेटिस्फाइड होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक भी कर लेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।